एवरीवन, मैं हूं आनंद मेहता और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ITC Limited के बारे में। देखिए, खबरों का जो सिलसिला है वो गर्म है और बड़ी बड़ी खबरें यहाँ पे देखने को मिल रही है। और बीते कुछ दिनों की बात करें ITC में जो तेज़ी है, लगातार तेज़ी बनी हुई है। वीडियो में जानेंगे तेज़ी की वजह वजह और अभी हमें क्या डिसीजन लेना चाहिए, बाइंग के मौके देखने चाहिए या फिर धोखे देखने चाहिए, जानेंगे सब कुछ। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो जनरल इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बीट कीजिए, क्योंकि फ्यूचर में से बहुत सारे वीडियोस है जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, अगर मैं बात करूँ आज की 0.56% की हल्की तेज़ी देखने को मिल रही है। पिछले पाँच दिनों की बात करेंगे, गिरावट है, बढ़िया गिरावट है यहाँ पे। और जो प्राइस था चार सौ सत्तावन के आसपास ये चला गया था। एक महीने में देखा जाए साढ़े तीन परसेंट की यहाँ पे तेज़ी है। जो लो था चार सौ इक्यावन रुपये का था और जो यहाँ पे हाई बनाया था चार सौ बानवे रुपये से फिर एक गिरा चार सौ बासठ रुपये पे गया, फिर ऊपर गया ये चार सौ बहत्तर और फिर नीचे गया चार सौ पैंसठ और उसी के आसपास अभी ट्रेड होते हुए दिखाई दे रहा है। छः महीने की बात करूँगा, पैंतीस परसेंट की बढ़िया तेज़ी है। तीन सौ चौवालीस से ये सीधा भाग के गया था चार सौ बानवे के आसपास। इस पूरे साल में देखा जाए चालीस परसेंट की तेज़ी है और यहाँ पे डिविडेंड भी मिला हुआ, डिविडेंड को मिला करके बात किया जाए तो यहाँ पे अच्छे खासे पैसे बने निवेशकों का। एक साल में देखा जाए तो देखिए यहाँ पे अगर तीन सौ तीन रुपये से ये भागा हुआ और इस बीच यहाँ पे जो गिरावट आई थी तीन सौ उनतीस रुपये पे बढ़ा और फिर तीन सौ तिरासी रुपये का आसपास ये था और वहाँ से सीधा ये भागा रॉकेट बन करके पीछे मुड़ने का नाम नहीं लिया। पिछले पाँच साल में देखेंगे तिरपन परसेंट की यहाँ पे तेज़ी है पिछले पाँच साल में, लेकिन देखिए कोविड के टाइम जो गिरावट आई थी यही वन सिक्सटी फोर के आसपास आई थी। और जो बड़ी खबर यहाँ पे, जिस खबर के बारे में मैंने पहले भी बहुत सारे बातें की थी, मैंने ITC के बहुत सारे वीडियोस इस चैनल पे अपलोड किया हुआ है और इस टाइम में नहीं कर रहा हूँ कि जो खबर आया, खबर आने से पहले भी और मैंने काफ़ी टाइम ITC के बारे में बोला हुआ है और वीडियोस में मैंने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हुए हैं। देखिए ये जो आज की न्यूज़ है, ITC Sanjeev Puri explain why the company will hold forty percent stake in ITC hotels. देखिए डीमर्ज के खबरें आ गए यहाँ पे, डीमर्ज हो चुका है इनका ITC का बिजनेस, ITC होटल का बिजनेस, बहुत सारे बिजनेस जो कंपनी एक ही सब्सिडरी के साथ कर रही थी, लेकिन धीरे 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 यहाँ पे ये डीमर्ज करते हुए दिखाई देगी। और एक्चुअली मैं आगे वीडियो में बात करूँगा। Cigarette to hotel major ITC Limited held its investor conference call on July 27, 2023. The chairman and managing director Sanjeev Puri explained the reason why the company chose to retain 40% stake in the demerged ITC hotels. तो यहाँ पे जो 40% स्टेक है वो डीमर्ज जो इनका बिजनेस हुआ ITC होटल में, वो 40% स्टेक कंपनी रख रही है। Puri said the demerged entity to have a royalty like arrangement of use to the other ITC brand and asset. ITC will stay invested in the hotel business with the holdings of also draw synergies for this foods vertical from the demerged entity. The hotel entity will have a strong balance sheet and also be debt free. It can also raise capital either through debt equity or from strategic investor. He hold an analyst over the on call. तो इन्होंने ये बताया हुआ है कि इन्होंने 40% उनका स्टेक रखा हुआ है और रिटेल बंदों के लिए इसमें क्या न्यूज़ आता है डेफिनेटली हम उसके ऊपर भी बात करेंगे।
He further said the new entity ITC Hotel will able to raise capital from a strategic investor when required, adding it will work on a asset light model requiring mo-, a modest amount. तो इन्होंने बताया हुआ कि जो इनका बिजनेस डिमर्ज हुआ है उनका 40% स्टेक कंपनी के पास है, क्योंकि कंपनी को मान लीजिए आगे अगर पैसा रेज करना होगा तो वो अपने इक्विटी को, अ, वगैरह से पैसा रेज कर सकते हैं, क्योंकि जो इनका बिजनेस है डेप्ट फ्री बिजनेस है ITC होटल्स का और अच्छा खासा रेवेन्यू आ रहा है उनसे। वन जुलाई twenty four, uh, twenty twenty three board of ITC Limited gave its and principal approval to demerge the ITC hotel business, a move long expected and speculated by its investor. However, the stock price fell nearly 4% post the announcement and another 3% on the next day as the investor don't quite like the details of demerger. Demerger के खबरें आने के बाद यहाँ पे स्टॉक में थोड़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली है और जैसे, जैसे भी और भी कोई बड़ा अपडेट आता है डेफिनेटली हम उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन देखिए यहाँ पे आज की ये खबर जो मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे पाँच सौ पैंसठ, पाँच सौ पैंसठ रुपये का आपको टारगेट मिला हुआ है जे एम फाइनेंशियल से, बड़ा बात है ये। और एक्चुअली इस टाइम पे जब डीमर्ज की खबरें आ रहे हैं वहाँ पे इतने बड़ा टारगेट देना बिजनेस के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। J M financial has buy call on ITC with a target price of 565। The current market price of ITC is 471। Time period given by analyst is a year when ITC price can each, uh, define target. देखिए अगर मैं टारगेट की बात करूं तो ये जो टारगेट है वो पिछले पूरे आने वाले एक साल की है। ये टारगेट रिसेंट टारगेट नहीं है कि आने वाले एक दो महीने में आपका हो जाएगा। इन्होंने बताया हुआ है एनालिस्ट की जो टारगेट है वो पिछले एक साल का इन्होंने नेक्स्ट 1 ईयर का टारगेट दिया हुआ है। ITC incorporated in year nineteen उन्नीस सौ दस in a large cap company having market cap of अंठावन पाँच लाख सतासी हज़ार पाँच सौ इकसठ करोड़। देखिए 5 लाख करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप है इनका, बड़ी कंपनी कह सकते हैं इसको। और इन्होंने जो कंपनी में फाइनेंशियल्स वगैरह रिपोर्ट किए वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा और अट्रैक्टिव है। और जो इनके संजीव पुरी जी है उन्होंने बहुत ही अच्छे से कंपनी को मैनेज किया, जिसके फ़ायदे यहाँ पर देखने को मिला है, फाइनेंशियल्स में फ़ायदा देखने को मिला और जिससे निवेशकों को अच्छा खासा बड़ा प्रॉफिट देखने को मिला यहाँ पे। ITC कर मैं बात करूँगा, आज जो वॉल्यूम यहाँ पे ट्रेड हुए हैं, वॉल्यूम भी अच्छे खासे ट्रेड में, अ, लगभग ट्रेड हुए, 99 लाख से भी ज़्यादा का वॉल्यूम यहाँ पे ट्रेड होते हुए दिखाई दिए हैं। और अकॉर्डिंग टू मैं मनी कंट्रोल यूज़र बात करूँ, 80% बाइंग की रिकमेंडेशन है, 14% सेल करने की और 6% होल्ड करने के लिए। हमारी क्या राय है उसके बारे में वीडियो के अंत में जानेंगे, लेकिन जो डिविडेंड दिया है कंपनी उसके बारे में भी हम जानने का प्रयास करें। देखिए 3 बार डिविडेंड ये दे चुकी है, 15 फरवरी, 30 मई और 30 मई, 3 बार ये डिविडेंड दे चुकी है, 6 रुपये का, 2 रुपये 75 पैसे का और 6 रुपये 75 पैसे का। क्यू वन को लेकर के कोई रिपोर्ट नहीं है, जैसे उसके बारे में कोई रिपोर्ट आता है डेफिनेटली हम उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन जो फाइनेंशियल्स यहाँ पे हमने देखा हुआ है, फाइनेंशियल देखने का पूरा प्रयास करेंगे। देखिए अकॉर्डिंग टू ग्रो के एनालिस्ट आपको 91% लोग खरीदारी के लिए रिकमेंडेशन कर रहे हैं और होल्ड करने के 9% और कोई भी यहाँ नहीं कह रहा, सब सब यहाँ पे 91 परसेंट आपको खरीदारी के लिए कह रहे हैं, होल्ड करने के लिए नाइन परसेंट और जीरो परसेंट कह रहे हैं कि आप इसको सेल करो। अच्छी कंपनी है। देखिए रेवेन्यूज़ की बात करेंगे, मार्च 2022 में सत्रह हज़ार सात सौ चौवन करोड़ का रेवेन्यू था, वहाँ से बढ़ा उन्नीस हज़ार आठ सौ इकतीस करोड़ का हुआ, फिर गिरावट आई अठारह हज़ार छः सौ आठ करोड़ का हुआ, वहाँ से बढ़ा उन्नीस हज़ार इक्कीस करोड़ का हुआ, फिर बढ़ा उन्नीस हज़ार अंठावन करोड़ का हुआ। और मैं प्रॉफिट की बात करूँगा, प्रॉफिट भी देखिए इनके लगातार बढ़ रहे, चार हज़ार एक सौ पंचानवे से ये पाँच हज़ार एक सौ पचहत्तर करोड़ का हुआ था प्रॉफिट मार्च दो हज़ार तेईस का। लेकिन जैसे क्यू वन का नतीजा आता है जो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का, उसके ऊपर भी डेफिनेटली हम बात करेंगे। रेवेन्यू से अगर देखिए यहाँ पे जो रेवेन्यू से अगर मैं बात करूँ, ईयरली रेवेन्यूज़ की बात करूँ, बढ़ रहे हैं, लगातार बढ़ रहे हैं और छिहत्तर हज़ार पाँच सौ अठारह करोड़ का है। और मुझे लगता है बहुत जल्द यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का जो रिजल्ट आएगा वहाँ पे ये एक लाख करोड़ तक का भी रेवेन्यू पहुँचने का चांस रखते हैं। डीमर्ज के बाद यहाँ पे थोड़ी बहुत दिक्कतें देखने को मिलती है, बट जैसे कोई नया अपडेट आता है डेफिनेटली हम उसके ऊपर बात करेंगे। और जो प्रॉफिट है ईयरली ईयरली प्रॉफिट भी बढ़ रहा है। यहाँ पे देखिए उन्नीस हज़ार एक सौ बानवे करोड़ का दो हज़ार तेईस में इन्होंने रिपोर्ट किया था। और देखिए जहाँ तक मैं पी रेशियो की बात करूँगा, जो वैल्यूएशन है यहाँ पे तीस रुपये का पी रेशियो है, सेक्टर पी सैंतालीस रुपये का, थोड़ा सस्ता कह सकते हैं। यहाँ पे वैल्यूएशन के हिसाब से एटी नाइन परसेंट टिकट टाइप के एनालिस्ट आपको बाइंग के रिकमेंडेशन कर रहे हैं। देखिए होल्डिंग की बात करेंगे, शेयर पैटर्न होल्डिंग में यहाँ पे प्रमोटर नहीं है, प्रमोटर यहाँ से भाग चुके हैं। Mutual fund nine point one seven percent, other domestic institution two twenty nine point sixty two percent, foreign institution forty six point seventy six percent, बड़ी मात्रा में फॉरेन इंस्टीट्यूशंस। और रिटेल और अदर की बात करूँ तो फोर्टीन पॉइंट फोर फाइव टोटल है, जिसमें से रिटेल बंदे इलेवन पॉइंट जीरो एट और अदर पार्टीज three point three seven percent के स्ट्रॉन्ग होल्डिंग बनाते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। और देखिए जैसे कि अब यहाँ पर डीमर्ज होता है उसके बाद शेयर पैटर्न होल्डिंग में क्या चेंजेस देखने को मिलेगा वो हम जैसे क्यू वन के नतीजा आएगा और साथ ही अपडेट अपडेटेड होगा तो उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियोस में बात करेंगे। बट यहाँ पे देखिए जो फ्रेश बाइक के मौके हैं, मुझे लगता है कि ये स्टॉक अभी गिरा हुआ है और यहाँ पे अगर ये साढ़े चार सौ के आसपास आपको मिलता है, चार सौ पचास, चार सौ पचपन, तो वहाँ पे एक बढ़िया मौका मैं देख रहा था। अभी भी उतना ज़्यादा महंगा नहीं हुआ प्राइस, फ्रेश बाइंग के मौके ज़रूर इसमें देख सकते हो। और जहाँ तक मैं लॉन्ग टर्म की बात करूँ तो लॉन्ग टर्म में मैं काफ़ी ज़्यादा बुलिश उस स्टॉक में, कंपनी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर मैं टोबैको बिजनेस की बात करूँ तो टोबैको बिजनेस भी मुझे लगता है आने वाले टाइम में डीमर्ज होगा। धीरे धीरे एफ एम सी जी सेक्टर में भी एक किंग है, बढ़िया बढ़िया प्रोडक्ट बना रहा है। आप और इंडिया में कोई शायद कोई ना हो जो कोई ना कोई प्रोडक्ट तो यूज़ करता ही होगा ITC का, एफ एम सी जी सेक्टर का मैं बता रहा हूँ, मैं सिगरेट बिजनेस के बारे में नहीं बता रहा हूँ। सो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हो तो जनरल इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही आप ITC को लेकर के क्या सोचते हो वो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.